हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं s8 ultra और t800 Ultra जो स्मार्ट वॉच है, उन दोनों स्मार्ट वॉच में हमें क्या क्या डिफरेंस देखने को मिल जाता है। गाइस ये जो दोनों स्मार्ट वॉच है काफी अभी viral हो रही है। और गाइस मैंने ऐसे भी वीडियोस देखे हैं यूट्यूब में, T800 Ultra smart watch के अंदर कोई यूट्यूब चला रहा है, कोई फेसबुक चला रहा है। ऐसी कई सारी डिटेल्स के साथ हम इन दोनों स्मार्ट वॉचेस का कंपेरिजन करेंगे। ये है T800 Ultra smart watch और ये है S8 ultra smart watch. सबसे पहले डिफरेंट की बात करें तो हमें यहाँ पे दोनों के बॉक्सेस जो है वो काफ़ी डिफरेंस देखने को मिल जाते हैं। जैसे ही इन दोनों बॉक्स को ओपन कर लेते हैं, ये है हमारी T800 Ultra smart watch और ये है हमारी S8 ultra smart watch. जैसे कि नॉर्मली बात करें तो हमें T800 में एक ही बेल्ट मिलेगा और S8 ultra smart watch में हमें यहाँ पे दो बेल्ट मिलते हैं। तो हम इन दोनों स्मार्ट वॉच को रेडी कर लेते हैं। तो ये है हमारी दोनों कंपैरिजन वाली स्मार्ट वॉचेस। तो हम दोनों को एक साथ स्विच ऑन करते हैं। देख सकते हैं अपने अपने हिसाब से दोनों अलग अलग तरीके से ऑन हो जाएगी। T800 Ultra तो चालू भी हो गई, बहुत फास्ट है ये तो। तो कुछ इस तरीके से हमारी दोनों स्मार्ट वॉचेस ऑन हो चुकी है। गाइस अगर हम बात करें इन दोनों स्मार्ट वॉचेस के डिस्प्ले के बारे में तो हमें T800 Ultra smart watch में 1.99 इंच के हमें डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। और इसके कंपेयर में अगर हम S8 ultra की बात करें तो यहाँ पे हमें एक पॉइंट ज़्यादा बड़ी मिल जाती है डिस्प्ले। वैसे भी अगर आप इन दोनों स्मार्ट वॉच की पूरी बॉडी देखोगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। बाकी हम इन दोनों स्मार्ट वॉच की अगर साइड लुक की बात करें तो दोनों में सेम डिजाइन है। ये T800 Ultra का जो स्पीकर है वो हमें यहाँ पे मिल जाता है साइड में, और S8 ultra में हमें नीचे की साइड में स्पीकर मिल जाता है। और इन दोनों स्मार्ट वॉच में ये जो स्क्रॉलिंग बटन है ये हमें वर्किंग कंडीशन में मिल जाता है। वैसे इस T800 Ultra में हम कोई सिम कार्ड वगैरह नहीं चला सकते, फिर भी किसी वीडियो में दिखाया जाता है कि यहाँ पे आप सिम कार्ड चला सकते हो, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे सिम कार्ड स्लॉट हमें किसी भी साइड में नहीं दिया जाता है। वैसे इस वॉच में यहाँ पे साइड में जो स्लॉट की तरह दिया हुआ है ये कोई सिम कार्ड स्लॉट नहीं है, ये नॉर्मली हमें स्पोर्ट मोड के लिए एक बटन दिया गया है। और हमारी ये जो S8 ultra smart watch है इसके अंदर तो हमें प्रॉपरली यहाँ पे सिम कार्ड का स्लॉट दिया हुआ है, जिसे आप जो है कुछ इस तरीके से यहाँ से ओपन करके यहाँ पे जो आप अपना सिम कार्ड सेट कर सकते हो। ये T800 Ultra जो स्मार्ट वॉच है ये हमें नॉर्मली स्मार्ट वॉच मिल जाती है, जिसके अंदर हम कोई भी एंड्रॉइड एप्लीकेशन वगैरह नहीं चला सकते। इसकी कंपेयर में हम S8 ultra की बात करें, यहाँ पे जो है हमें ये टोटल पूरी Android Smartwatch मिल जाती है। इस S8 ultra smart watch में आप किसी भी एप्लीकेशन को जो इंस्टॉल करके यूज कर सकते हो। वैसे दिखने में तो दोनों सेम लगती है, लेकिन जैसे ही हम इन दोनों स्मार्ट वॉच के फंक्शन और फीचर्स देखेंगे तो आप देख सकते हैं ये हमें एकदम नॉर्मल सी स्मार्ट वॉच मिलती है। ये पूरी स्मार्टफोन की तरह Android Smartwatch मिल जाती है। और S8 ultra smart watch में हम जो है यहाँ से डायरेक्ट वाईफाई को भी कनेक्ट कर सकते हैं। जो T800 Ultra में कुछ इस तरीके से वायरलेस चार्जिंग मिल जाता है।
और इस S8 ultra smart watch में हमें कुछ इस तरीके से मैग्नेट वाला केबल देखने को मिल जाता है। इस इन दोनों स्मार्ट वॉच में हीटिंग की बात करें तो इस S8 ultra smart watch में थोड़ी सी हीटिंग की प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है और t800ultra में हमें कोई भी हीटिंग वाली प्रॉब्लम नहीं मिलती है। बात करें इन दोनों स्मार्ट वॉच के सेंसर की, दोनों में अपने अपने हिसाब से अलग अलग तरीके से सेंसर जो है पूरे वर्क करते हैं कुछ इस तरीके से। जैसे मैंने इन दोनों स्मार्ट वॉच में हार्ट रेट को चेक किया, एक में आया 57 और दूसरे में आया 76।
गजब बेइज्जती है।
तो सेंसर में ये दोनों स्मार्ट वॉच प्रॉपरली वर्क नहीं करती है। कुछ लोग तो दिखाते हैं कि आप t800ultra smart watch में यूट्यूब चला सकते हो, लेकिन मैं आपको अगर बताऊं कि इसके अंदर ना तो वाईफाई चलता है और ना तो सिम कार्ड लगता है। S8 ultra में तो यहाँ पे प्रॉपरली सिम कार्ड भी चलता है और यहाँ पे वाईफाई भी कनेक्ट होता है, जिससे जो है S8 ultra में यूट्यूब वगैरह भी चला सकते हो। हम गेम्स को भी खेल सकते हैं और एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस को भी यूज कर सकते हैं। कई सारे ऐसे फीचर्स है जो कि इन दोनों स्मार्ट वॉच में काफी डिफरेंट मिल जाते हैं। इस इन दोनों स्मार्ट वॉचेस में जो भी मेन डिफरेंस थे वो मैं आप सबको बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी आपको इन दोनों स्मार्ट वॉच के बारे में कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही हो तो इसे लाइक कर सकते हैं और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।